हेलो फ्रेंड्स, मैं अनीता स्वागत करती हूँ आपका Barna cooking house में। फ्रेंड्स, आज हमने malai kofta बनाकर तैयार किया है, जो कि ज़्यादातर हम शादियों में या फिर पार्टी वगैरह में खाते हैं या फिर रेस्टोरेंट में जब भी जाते हैं हम सबसे पहले malai kofta ही ऑर्डर करते हैं। ये हमने घर में बनाकर तैयार किया और बहुत ही टेस्टी भी बनकर तैयार हुआ है। और ये हमने Paneer और आलू उबाल कर उसका हमने बनाकर ये कोफ्ते तैयार किए हैं और इसकी ग्रेवी तो इतनी मलाई की तरह बनकर तैयार हुई है। आप जब बनाओगे तो आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप रेस्टोरेंट शादियों वाले कोफ्ते भूल जाएंगे, आप घर में ही हमेशा ऐसे ही बनाकर तैयार करेंगे। और ये अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो LIKE SHARE कमेंट के साथ साथ मेरा चैनल ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा। उसके साथ जो बेल ऑप्शन आता है उस पर क्लिक करके ऑल पे ज़रूर क्लिक करना है, तभी मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिए। चलिए देखते हैं ये malai kofta kaise bana। ये malai kofta बनाने के लिए हमने लिए यहाँ उबले हुए आलू, इनको हमने ग्रेट करना है। इनको हाथ से भी आप मैशर की मदद से भी मैश कर सकते हो। हमने ग्रेट करना है, इसमें गुठली नहीं होनी चाहिए। ये देखिए हमने सारे आलू ग्रेट कर लिए। ये हमने ले लिया Paneer. Paneer हमने घर में ही निकाल लिया, घर का ही जो छेना होता है हमने घर में ही दूध उबाल कर उसका Paneer निकाल लिया। ये डाल देते हैं। ये हमने हरा धनिया डाल दिया इसमें। अभी हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले। मसालों में मैं डाल रही हूँ इसमें आधी छोटी चम्मच नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो, ग्रेवी में भी जाएगा तो नमक के हिसाब से डालना है। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच हमने इसमें डाल दिया Garam masala. अभी हम इसमें डालेंगे बाइंडिंग के लिए दो बड़े चम्मच मैदा। मैदा इसमें इसलिए हम डाल रहे हैं क्योंकि जब हम फ्राई करेंगे कोफ्ते तो फटे ना और बाइंडिंग अच्छी हो हमारी। अभी हमने एक डो बनाकर तैयार करना है, इसको मिक्स करके अच्छी तरह से। ये देखिए डो बनाकर हमने तैयार कर लिया। अभी हम इसके हाथ में लगा लिया तेल, इसके कोफ्ते बनाकर तैयार करेंगे। मैं राउंड शेप में इसके कोफ्ते बना रही हूँ, गोल वाले। आप चाहे तो लंबे भी कोफ्ते इसके बनाकर तैयार कर सकते हो। ये देखिए ऐसे बनाने मैंने सारे सारे कोफ्ते हमने बनाकर तैयार कर लिए। अभी हमने इधर कढ़ाई में तेल भी गर्म कर लिया। अभी हम ये कोफ्ते कढ़ाई में डालेंगे। थोड़े थोड़े कोफ्ते हमने डालने हैं ताकि जो तेल का बैलेंस है वो कम ना हो जाए। तेल जैसे हीट गर्म ज़्यादा है तो फिर जब हम एक साथ काफ़ी कोफ्ते डाल लेंगे तो गर्म कम हो जाएगा, तो कोफ्ते हमारे पकेंगे नहीं। ये हमने पांच डाल दिए थे, ये हो गए हैं। अभी हम इनको निकाल देते हैं। बस इतना ही ब्राउन कलर हमें चाहिए था कोफ्तों का, ज़्यादा नहीं हमने पकाना। ऐसे हम सारे बनाकर तैयार कर लेते हैं। सारे कर लिए हमने तैयार। इधर हमने कढ़ाई में तेल डालकर गर्म कर लिया। ये मैंने हरी इलायची ले दो, दो लौंग, चार पांच काले मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक छोटी चम्मच हमने लिया जीरा। तेल गर्म है तो डाल देते हैं इसमें ये खड़े मसाले।
इनको हमने चटक, चटकने देना हल्का सा। ये हमने लहसुन और अदरक ले लिया, लहसुन के थोड़े से पॉट्स ले लिए हमने और अदरक का एक टुकड़ा, इंच का टुकड़ा हमने उसको छोटे पीस में काट लिया। इनको हल्का सा पकाएंगे तेल में। अभी हम इसमें डाल देंगे प्याज। यहाँ मैंने दो मीडियम आकार के प्याज जो हैं, दो मीडियम आकार के प्याज हमने रफली चॉप कर लिए मोटे मोटे, तो ये डाल देते हैं। ये मसाला भी हम अच्छी तरह से हमने पकाना है, इसको हल्का ब्राउन कलर लेकर आना प्याज में। ये देखिए हल्का ब्राउन कलर आ चुका है। इसमें डाल देते हैं पाँच छः काजू। आप चाहे तो बादाम जो होते हैं उनको भिगो कर रख दीजिए रात को, तो वो भी डाल सकते हो उसका छिलका उतार कर। ये हमने ले लिए टमाटर, मैंने चार टमाटर ले लिए, इनको रफली चॉप कर लिए बड़ा बड़ा। अब ये डाल देते हैं और इनको पकाएंगे अभी हम थोड़ा सा, जब तक टमाटर ना गले। ये देखिए टमाटर गल चुके हैं। अभी हमने गैस बंद कर दिया, तो इसको ठंडा करेंगे हम सबसे पहले। ठंडा करने के बाद ठंडा हो चुका, अभी हम इसको पीसेंगे मिक्सिंग ग्राइंडर जार में डालकर इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ अगर ज़रूरत पड़ी तो आप थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हो। हमने बिना पानी के तैयार कर लिया। ये हमने कढ़ाई में दो चम्मच तेल गर्म कर लिया। इसमें डाल देते तेज़ पत्ता। तेल हमारा गर्म है, गैस की फ्लेम मीडियम लो है। अभी सारा मसाला हमने जो ग्राइंड करके रखा डाल देते हैं और इसको पकाएंगे थोड़ा सा हम। पकाने के बाद इसमें डालेंगे मसाले। ये हमने ले ली Degi mirch, एक छोटी चम्मच हमने Degi mirch डाल दी। आधी छोटी चम्मच इसमें लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे, तीखे वाली होती है ये, आप हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो। ये हमने आधी छोटी चम्मच नमक डाल दिया इसमें, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया। अभी अच्छी तरह से मिलाएंगे। थोड़ा सा मसाला डाल दिया हमने, Garam masala. मसाला आपने थोड़ा कम ही डालना है क्योंकि हमने जो पहले खड़े मसाले डाले हुए वो भी मसालों में ही आ जाते हैं, ज़्यादा ना हो जाए। ये हमने ग्राइंडर जार में पानी डालकर उसको अच्छी तरह से हिला लिया था, जो मसाला लगा हुआ था। अभी वो पानी डाल देते हैं ग्रेवी मसाले में और मसाले को हम अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक तेल ना छोड़ दे। अच्छी तरह से पकाना हमने। आप चाहे तो ढककर भी पका सकते हो। ये देखिए मसाला पक चुका। अभी हम इसमें डाल देते हैं घर की फ्रेश मलाई। आप क्रीम का भी यूज़ कर सकते हो। अभी इसको भी हम पकाएंगे अच्छी तरह से। थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच डाल रहे हैं इसमें धनिया पाउडर और हाथ से क्रश करके कसूरी मेथी एक छोटा चम्मच हमने इसमें डाल दिया। और इस मसालों को भी हम अच्छी तरह से पकाएंगे। ये देखिए तेल छोड़ दिया मसालों ने। अभी हम इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। पानी डालकर हम पाँच मिनट के लिए उसको अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक ग्रेवी हमारी गाढ़ी ना हो जाए।
बस इतना ही पानी हमने डालना है। पाँच मिनट तक हमने पकाना अच्छी तरह से। आप चाहे तो फुल फ्लेम पे पकाइए या लो फ्लेम पे पकाइए। ये देखिए बनकर तैयार है ग्रेवी हमारी। हमने कोफ्ते लगा लिए। अब ये ग्रेवी डाल देते हैं कोफ्तों के ऊपर। एक बात का ध्यान रखना है, ग्रेवी आपने कोफ्ते कोफ्ते आपने कढ़ाई में नहीं डालने हैं। जिसमें भी आप डाले उसमें पहले कोफ्ते डालकर उस, उसके ऊपर ग्रेवी डालनी है। ये देखिए कितनी मलाई की तरह हमारी ग्रेवी भी बनकर तैयार हो चुकी है। ऊपर से सजा देते हैं क्रीम से। आप भी ऐसे बनाइएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। ऐसी ही सिंपल सिंपल रेसिपी देखने के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।